नमस्कार बच्चों, PRAMATI HILLVIEW ACADEMY में आपका स्वागत है। आज हम एक अपठित गद्यांश पढ़ने जा रहे हैं, तो आइए शुरू करते हैं। एक अधेड़ उम्र का पठान अंगीठी के पास सिर झुकाए चपातियाँ बना रहा था। मैंने जो ही दुकान में प्रवेश किया, वह अपनी हथेली पर रखे आटे को बेलना छोड़कर मेरी ओर घूर घूर कर देखने लगा। मैं उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा दिया, फिर भी उसके चेहरे के हाव भाव में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। वह बेपरवाही के साथ तीखी नजरों से मुझे निहारते जा रहा था। खाने को कुछ मिलेगा? मैंने धीमी आवाज़ से पूछा। लेखक ने उस होटल के मालिक पठान से पूछते हैं। चपाती और सालान है, वह बैठ जाइए, उसने एक बेंच की तरफ इशारा करते हुए कहा। वो होटल का मालिक कहता है, चपाती और सालन है, आप उस बेंच में बैठ जाइए, इस तरह कहता है। मैं बेंच पर बैठकर रूमाल से हवा करने लगा। मैंने दुकान के भीतर झांक कर देखा। बेतरतीबी से लीपा हुआ आंगन, धूल से सनी दीवारें, एक कोने में खाट पड़ी हुई थी जिस पर एक धड़ियाल बुड्ढा गंदे तकिए पर कोहनी टेके हुए हुक्का पी रहा था। हुक्के की गुड़गुड़ाहट में उसने अपने आप को ही नहीं बल्कि सारे जहान को भुला रखा था। भाईजान, आप कहाँ के रहने वाले हैं? चपाती को अंगारों पर रखते हुए उस अधेड़ उम्र के पठान ने पूछा। मलबार के, मैंने जवाब दिया। उसने यह नाम नहीं सुना था। आटे को हाथ में लेकर गोलाकार बनाते हुए पूछा, यह हिंदुस्तान में ही है ना? लेखक ने जवाब देते हैं, हाँ, भारत के दक्षिणी छोर मद्रास के आगे। तो फिर पठान ने फिर से प्रश्न पूछते हैं, क्या आप हिंदू हैं? तो लेखक कहते हैं, हाँ, एक हिंदू घर में जन्म लिया है। उसने एक फीकी मुस्कुराहट के साथ फिर पूछा, आप मुसलमानी होटल में खाना खाएंगे? क्यों नहीं, हमारे यहाँ तो अगर बढ़िया चाय पीनी हो या बढ़िया पुलाव खाना हो तो लोग बेखटके मुसलमानी होटल में जाया करते हैं।
तो फिर बच्चों, इस गद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, अधेड़ शब्द का शब्दार्थ लिखिए। अधेड़ उम्र का पठान कहाँ पर चपातियाँ सेंक रहा था? तीसरा, पठान किस तरह चपाती सेंक रहा था? फोर्थ वन, जब लेखक पठान की दुकान पर आते हैं तब जिस तरह बर्ताव करता है, पठान जिस तरह बर्ताव करता है। फिफ्थ वन, लेखक पठान की दुकान पर क्यों गए थे? सिक्स्थ वन, पठान के दुकान के बारे में लिखिए, दुकान कैसा था इसके बारे में आपको लिखना है। सेवेंथ वन, पठान के दुकान में बैठे बुड, एक बुड्ढा क्या कर रहा था? एट्थ वन, मलबार कहाँ पर स्थित है? तो फिर बच्चों, गद्यांश को पढ़कर इन प्रश्नों के उत्तर लिखना है। तो फिर नेक्स्ट क्लास में फिर एक नए पाठ के साथ मैं आपसे मिलती हूँ। धन्यवाद।